अब पोटेंशियल difference और वर्क डन पे कुछ सवाल बना लेते हैं। तो मेरा पहला सवाल है, the potential difference between the two terminals of a cell is 3 volt. एक सेल के दोनों टर्मिनल के बीच का पोटेंशियल difference ये हमें दिया हुआ है 3 volt. Find the work done in moving 5 coulomb of charge across the cell. अब उस सेल के अक्रॉस 5 कूलम्ब ऑफ चार्ज को मूव करने में कितना वर्क डन लगा ये पता लगाना है। तो सबसे पहले हम एक डायग्राम बना के सारी इंफॉर्मेशन को उसमें समराइज कर लेंगे। तो ये मैंने बना लिया है एक सेल और इसके दोनों टर्मिनल के अक्रॉस का पोटेंशियल difference ये हमें दिया हुआ है एस थ्री वोल्ट्स, ये पोटेंशियल difference. अब देखो यहाँ पे तुम फॉर्मूले का इस्तेमाल करके इस सवाल को आसानी से बना सकते हो, लेकिन अगर तुमने फॉर्मूला याद कर रखा है और तुम्हें समझ नहीं है कि फॉर्मूले का मतलब क्या हुआ ना, तो फिर क्या मतलब है यार। तो उसे एक बार समझ लेते हैं। देखो पिछले एक वीडियो में हमने देखा कि वोल्ट को हम लिख सकते हैं एज जूल पर कूलम्ब, यानी कि ये हो जाएगा 3 जूल्स पर कूलम्ब। अब देखो इसका मतलब क्या हुआ, तो इसका मतलब हुआ ये कि 3 जूल वर्क करना पड़ रहा है एक कूलम्ब को मूव करने में। 3 joule of work is needed to move every coulomb. अब यहां इस सवाल में हमें 5 कूलम्ब को मूव करना है, तो यानी कि अगर एक कूलम्ब को मूव करने में लग रहा है 3 जूल, तो 2 कूलम्ब को मूव करने में लगेगा दुगना वर्क, और 3 कूलम्ब को मूव करने में लगेगा तिगुना वर्क। तो यानी कि 5 कूलम्ब को मूव करने में लगेगा 5 गुना वर्क। तो यानी कि मैं लिखूंगा work done W is equal to, ये हो जाएगा 3 joules per coulomb into, into हो जाने वाला है 5 कूलम्ब्स, क्योंकि 5 कूलम्ब को हम मूव कर रहे हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे कूलम्ब से कूलम्ब कैंसिल और हमारे पास बच जाने वाला है 5 into three fifteen joules. 15 joules of work हमें यहाँ पे करना पड़ेगा 5 कूलम्ब को मूव करने में इस, अ, सेल के टर्मिनल के अक्रॉस। अब देखो यहीं से फॉर्मूला भी निकल के आता है। यहीं से हम लिख सकते हैं कि work done is equal to potential, potential V into charge Q, यही मतलब है। अब आओ एक और सवाल बनाते हैं। यहां पे मेरे पास दिया हुआ है it takes 20 joule of work to push 4 coulomb of charge across the filament of a bulb. एक बल्ब के फिलामेंट के अक्रॉस 4 कूलम्ब के चार्ज को पुश करने में हमें 20 जूल का वर्क करना पड़ता है। Find the potential difference across the filament. तो कितना पोटेंशियल difference क्रिएट हो रहा है फिलामेंट के अक्रॉस, ये पता लगाना है। तो मैं चाहूंगा कि तुम एक बार वीडियो को पॉज करो और इसे खुद से बनाने की कोशिश करो। देखो यहाँ पे फॉर्मूले का इस्तेमाल मत करना, एक बार खुद से समझ के इसे बनाने की कोशिश करना। अब अगर तुमने ट्राई कर लिया है तो आओ देखते हैं। सबसे पहले मैं सवाल को पढ़ के एक डायग्राम में सारी चीजों को समराइज कर लेने वाला हूं। तो यहां मैंने बना दिया है फिलामेंट ऑफ अ बल्ब। अब हमें दिया हुआ है कि 20 जूल का काम करना पड़ रहा है 4 कूलम के चार्ज को पुश करने में, इसके अक्रॉस 4 कूलम के चार्ज को पुश करने में। और हमें पता लगाना है कि इस फिलामेंट के एंड्स के अक्रॉस कितना पोटेंशियल difference क्रिएट करना पड़ेगा इस चीज को हासिल करने के लिए, कितना पोटेंशियल difference क्रिएट करना पड़ेगा ये हमें पता लगाना है। हाँ तो देखो पोटेंशियल difference इसकी डेफिनेशन कहती है कि कितना वर्क डन करना पड़ गया एक कूलम के चार्ज को पुश करने में, पर कूलम कितना वर्क डन करना पड़ रहा है, इसी को हम कहते हैं पोटेंशियल difference. तो 4 कूलम के लिए हमें 20 जूल का काम करना पड़ रहा है, तो यानी कि एक कूलम के लिए हमें 20/4 जूल का काम करना पड़ेगा।
20 जूल बटा चार coulomb divide by four coulombs इतना हमें काम करना पड़ेगा पर कुलम और यह आ जाने वाला है हमारे पास 20 by four is five five joule per coulomb और यही हो जाएगी हमारी potential difference potential difference across the ends of the filament. अब देखो इसे हम लिख सकते हैं एज फाइव वोल्ट। तो यहाँ पे हमने अपना सवाल तो सॉल्व कर लिया है बिना फॉर्मूले का इस्तेमाल किए हुए। वैसे अगर तुम फॉर्मूले का इस्तेमाल करते तो ये है, यहीं से फॉर्मूला आता है V is equal to W, जो कि हो गया work done divided by Q, और इससे आ जाएगा W is equal to Q V। तो देखो फॉर्मूले का इस्तेमाल करके तो बहुत लोग सवाल सॉल्व कर लेते हैं, लेकिन समझ के सवाल सॉल्व करने में अलग ही मजा है यार।